हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rahul Academy पर। आज हम आपके जीके जीएस के ऐसे सौ महत्वपूर्ण क्वेश्चन करेंगे जो आपके आने वाले एसएससी के एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगा। देखिए, ये आपके ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपके एसएससी के एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं, तो सभी क्वेश्चन को आप अच्छे से रट लीजिएगा। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे Telegram का ग्रुप दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन कर इसका पीडीएफ आप प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा समय नुकसान न करते हुए सीधे अपने क्वेश्चन आंसर पर चलते हैं। देखिए, आपका पहला क्वेश्चन दे रहा है कि किस ग्रह के चारों ओर वलय है, तो शनि ग्रह के चारों ओर आपका वलय है। गीत गोविंद किसने लिखी है, तो गीत गोविंद आपके जयदेव के द्वारा लिखा गया है। राष्ट्रीय रक्षा अकादमी कहाँ स्थित है, तो यह आपका उत्तराखंड में स्थित, उत्तराखंड के देहरादून में स्थित है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि पृथ्वी की ऊपरी परत में किसकी मात्रा अधिक पाई जाती है, तो ऑक्सीजन और आपका सिलिकॉन की मात्रा पाई जाती है। लोहे पर जंग लगना उदाहरण है, तो यह आपका ऑक्सीकरण का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी, तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना आपके स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा किया गया था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि भारत की पहली बोलती फिल्म कौन सी थी, तो आपका आलम आरा था। विश्व का सबसे बड़ा शहर कौन सा है, तो वो वो आपका न्यूयॉर्क है, जो कि आपके अमेरिका में स्थित है। अगला आपका क्वेश्चन है कि भारत में सबसे बड़ी मस्जिद कौन सी है, तो देखिए भारत की सबसे बड़ी मस्जिद आपका जामा मस्जिद है, जो आपके दिल्ली में स्थित है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है, तो भारत का स्थान आपका सातवां है। विश्व का सबसे लंबा पशु कौन सा है, तो वो आपका जिराफ है। भारत पाक सीमा रेखा किस नाम से जाना जाता है, तो इसे आपका रेड क्लिफ रेखा के नाम से जाना जाता है। भारत का क्षेत्रफल कितना है, तो भारत का क्षेत्रफल आपका बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किमी है। अगला क्वेश्चन है कि वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है, तो वनस्पति विज्ञान के जनक आपके थियोफ्रेस्टम हैं। दिल्ली में लाल किला किसने बनवाया था, तो मुगल बादशाह शाहजहां के द्वारा बनाया गया था। सशस्त्र सेना झंडा दिवस कब मनाया जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सात दिसंबर को मनाया जाता है। सांची का स्तूप किसने बनवाया था, तो सांची का स्तूप आपके अशोक के द्वारा बनाया गया था और सांची स्तूप आपके मध्य प्रदेश के रायसेन जिला में स्थित है। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है, तो विश्व बैंक का मुख्यालय आपके वाशिंगटन डीसी में स्थित है। जामा मस्जिद का निर्माण कार्य कब पूरा हुआ था, तो देखिए जामा मस्जिद का निर्माण कार्य आपका सोलह सौ छप्पन ईस्वी में पूरा हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है, तो कोसी नदी को कहा जाता है। जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ पर हुआ था, तो देखिए जलियांवाला बाग हत्याकांड आपका तेरह अप्रैल तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को पंजाब के अमृतसर शहर नामक स्थान पर हुआ था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है, तो भारत का राष्ट्रीय पक्षी आपका मोर है। पश्चिम बंगाल का कोलकाता शहर किस नदी के तट पर स्थित है, तो देखिए कोलकाता आपका हुगली नदी के तट पर स्थित है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि भारत का राष्ट्रगान सबसे पहले कब गाया गया था? तो 1911 के कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में गाया गया था सबसे पहले। एटीएम का पूर्ण रूप क्या होता है? तो देखिए एटीएम की अगर बात की जाए तो एटीएम का पूर्ण रूप आपका ऑटोमेटिक टेलर मशीन होता है। अलुबर्नी, फिरदौसी, उतबी और आपके फारूकी किसके दरबार के कवि थे? तो ये आपके महमूद गजनी के दरबार के कवि थे। महमूद गजनी की मृत्यु कब हुई थी? तो 1030 ईस्वी में हुआ था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि दामोदर नदी का उद्गम किस स्थान से होता है? तो दामोदर नदी का उद्गम आपके छोटा नागपुर के पठार से होता है। पटना का प्राचीन नाम क्या था? तो पटना का प्राचीन नाम आपका पाटलिपुत्र था, पाटलिपुत्र था और पाटलिपुत्र की स्थापना आपके उदयन के द्वारा किया गया था। अगला आपका क्वेश्चन है कि भारतवर्ष का सबसे प्राचीन नगर कौन सा था? तो वो आपका मोहनजोदड़ो था। कौन चार वर्ष तक अकबर का संरक्षक रहा था? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा बैरम खान रहा था। पंडित रविशंकर का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो इनका संबंध आपके सितार वाद्य यंत्र से है। न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो न्यूट्रॉन की खोज आपके जेम्स चैडविक के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो हिपोक्रेटस को कहा जाता है। महान चिकित्सक चरक किसके दरबार में रहते थे? तो ये आपके कनिष्क के दरबार में रहते थे। इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इंटरपोल का मुख्यालय आपके पेरिस में स्थित है। सिख धर्म के संस्थापक कौन थे? तो सिख धर्म के संस्थापक आपके गुरु नानक जी थे। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि तानसेन किसके दरबार के संगीतकार थे? तो ये आपके अकबर के दरबार के संगीतकार थे। इब्राहिम लोदी किसका पुत्र था? तो इब्राहिम लोदी आपका सिकंदर लोदी का पुत्र था। पानी का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो पानी का रासायनिक सूत्र आपका एच टू ओ होता है। हीनयान का प्रमुख ग्रंथ कौन सा था? तो आपका कथा वस्तु था। जैन साहित्य को क्या कहा जाता था? तो जैन साहित्य को आपका आगम कहा जाता था। इसके आगे आपको अगला क्वेश्चन दिया गया था कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन है? तो देखिए दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी आपका अनाईमुड़ी है, जिसकी ऊंचाई आपका छब्बीस सौ छियानवे मीटर है। वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? तो देखिए वनस्पति विज्ञान की अगर जनक की बात की जाए तो वनस्पति विज्ञान के जनक आपके थियोफ्रेस्टम है। कारगिल कस्बा किस राज्य में स्थित है? तो कारगिल कस्बा आपका जम्मू एवं कश्मीर में स्थित है। भारत की पहली महिला कैबिनेट मंत्री कौन सी थी? तो वह आपकी राजकुमारी अमृता कौर थी। पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह कौन सा है? तो आपका चंद्रमा है। कितनी ऊंचाई पर जाने से तापमान एक डिग्री सेल्सियस की कमी होती है? तो एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर जाने पर तापमान में आपका एक डिग्री सेल्सियस की कमी देखने को मिलती है। सिरके में कौन सा एसिड होता है? तो सिरके में आपका एसिटिक एसिड होता है। विश्व में सबसे ज़्यादा सीमा रेखा वाला देश कौन सा है? तो वो आपका चीन देश है।
अगला आपका क्वेश्चन है कि विश्व में सबसे लंबी सीमा रेखा वाला देश कौन सा है? तो वो आपका कनाडा है। रुपए की शुरुआत किस शासक के द्वारा किया गया था? तो रुपए की शुरुआत आपका शेरशाह सूरी के द्वारा किया गया था। अगला आपका क्वेश्चन है कि डाक प्रथा का प्रचलन किसने शुरू किया था? तो शेरशाह सूरी के द्वारा किया गया था। एक आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है? तो शेरशाह सूरी का मकबरा आपके बिहार के सासाराम में स्थित है। रामचरितमानस किसने लिखा है? तो रामचरितमानस आपके तुलसीदास जी के द्वारा लिखा गया है। राष्ट्रपिता, देखिए अगला अगला क्वेश्चन दे रहा है कि राष्ट्रपति लोकसभा में कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? तो देखिए लोकसभा में आपका दो सदस्य मनोनीत करता है और राज्यसभा में आपका बारह सदस्य मनोनीत करता है। मनुष्य के रुधिर का पीएच मान कितना होता है? तो सेवन दशमलव आपका फोर होता है। अगला क्वेश्चन है कि सर्वग्राही रक्त समूह कौन होता है? तो देखिए सर्वग्राही आपका ए भी होता है और आपका सर्वदाता आपका ओ होता है। असहयोग आंदोलन किस वर्ष शुरू किया गया था? तो असहयोग आंदोलन की शुरुआत आपका 1920 ईस्वी में महात्मा गांधी जी के द्वारा किया गया था। सबसे छोटी कोशिका होती है तो सबसे छोटी कोशिका आपका माइकोप्लाज्मा होता है। संसार का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो आपका एंजिल जलप्रपात है, जो कि आपके वेनेजुएला में स्थित है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि हुगली नदी की किस सहायक नदी को पश्चिम बंगाल का शोक कहा जाता है? तो देखिए दामोदर नदी को पश्चिम बंगाल का शोक कहा जाता है। अकबर कौन सा वाद्य यंत्र बजाता था? तो अकबर आपका नगाड़ा बजाता था। अगला क्वेश्चन है कि वयस्क मनुष्य की अकशेरुकी की संख्या कितनी होती है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा तैंतीस होता है। किस वैज्ञानिक ने प्रोटॉन की खोज की थी? तो गोल्डस्टीन के द्वारा आपका प्रोटॉन की खोज किया गया था। अमीर खुसरो का असली नाम क्या था? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा इनका नाम आपका मोहम्मद हसन था। चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो हिपोक्रेटस को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि किसी स्थान का मानक समय निर्धारित करने का आधार होता है तो प्रधान मध्य मध्याह्न रेखा होता है। जापान पर परमाणु बम कब गिराया गया था? तो सन 1945 ईस्वी में गिराया गया था। अगला क्वेश्चन है कि विश्व युद्ध कब लड़ा गया था? तो देखिए प्रथम विश्व युद्ध की बात की जाए तो प्रथम विश्व युद्ध आपका 1914 से लेकर 1918 तक चला था। और द्वितीय विश्व युद्ध की बात की जाए तो द्वितीय विश्व युद्ध आपका उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 1945 तक चला था। अगला क्वेश्चन है कि एंटीबायोटिक्स अधिकांशतः किसमें प्राप्त होता है? तो ये आपका जीवाणु से प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन है कि भारत की स्वतंत्रता के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो जे बी कृपलानी। भारत में मेट्रो मेट्रो पुरुष कौन कहलाते हैं? तो श्रीधरन को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि लाल रक्त कणिकाएं का जीवन काल कितना होता है? यानी कि आरबीसी का जीवन काल कितना होता है? तो आरबीसी का जीवन काल आपका 120 दिन होता है। और आरबीसी का निर्माण कहाँ पर होता है? तो आरबीसी का निर्माण आपके अस्थि मज्जा में होता है। उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन कब होता है? तो उत्तरी गोलार्ध का सबसे छोटा दिन आपका 22 दिसंबर को होता है।
अगला क्वेश्चन है कि विश्व में सबसे कठोर कानून वाला देश कौन सा है? तो वो आपका सऊदी अरब है। भारत के राष्ट्रगान जनगण मनगण के रचयिता कौन है? तो श्री रविन्द्रनाथ टैगोर जी हैं। अगला क्वेश्चन है कि खजुराहो के मंदिर किस वंश के शासकों ने बनाए हैं? तो खजुराहो के मंदिर आपके चंदेल शासकों के द्वारा बनाया गया है और खजुराहो मंदिर आपके मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। पानी में हवा के बुलबुले किसके कारण चमकते हैं? तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण आपके चमकते हैं। एनसीसी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो 1948 में किया गया था। जलियांवाला बाग में गोलीबारी का आदेश किस जनरल ने दिया था? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा माइकल ओ डायर के द्वारा दिया गया था। अगला क्वेश्चन है कि जीवन बीमा को राष्ट्रीय कब किया गया था? तो वर्ष उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में किया गया था। मनुष्य की पसलियों की संख्या कितनी होती है? तो मनुष्य की पसलियों की संख्या की बात की जाए तो चौबीस होता है। डेसिबल होता है तो यह आपका एक ध्वनि स्तर का मापन करता है डेसिबल। भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? तो भारत का मैनचेस्टर आपका अहमदाबाद शहर को कहा जाता है। मनुष्य की गर्दन में कशेरुकी की संख्या कितनी होती है? तो आपका सात होता है। हरियाणा की राजकीय भाषा क्या है? तो देखिए हरियाणा की राजकीय भाषा की बात की जाए तो हरियाणा की राजकीय भाषा आपका हिंदी है। एंटीबायोटिक्स अधिकांशतः किसमें प्राप्त होते हैं? तो यह आपका जीवाणु से प्राप्त होता है। कैडमी कैडियम प्रदूषक किससे संबंध है? देखिए कैडमियम की बात की जाए तो यह आपका इटाई इटाई से संबंधित है इसका। डायोड का प्रयोग किसके लिए होता है? तो परिशोधन के लिए होता है। बोध गया किस धर्म से संबंधित है? तो बोध गया की बात करें तो यह आपका बौद्ध धर्म से संबंधित है। मानव शरीर में सबसे बड़ी धमनी कौन सी होती है? तो आपका महाधमनी होती है। अगला क्वेश्चन है कि बुलंद दरवाजा को अकबर ने किस विजय के बाद बनाया था? तो गुजरात विजय के बाद आपका बुलंद दरवाजा का निर्माण आपके अकबर के द्वारा कराया गया था। कथक किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो यह आपका उत्तर प्रदेश का राज्य का शास्त्रीय नृत्य है। किस जानवर को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है? तो आपका ऊँट को कहा जाता है। हरियाणा का राजकीय पेड़ का नाम क्या है? तो आपका पीपल है। विश्व का सबसे ठंडा स्थान कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा बोतस्को बोतोस्को अंटार्कटिका है। अगला आपका क्वेश्चन है कि उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो आपके भारत के राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि शरीफा की फसल कौन से महीने में काटी जाती है? तो नवंबर के प्रारंभ में काटा जाता है। क्यूबा की राजधानी है तो क्यूबा की राजधानी आपका हवाना है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि नाइट्रिक अम्ल का लवण क्या कहलाता है? तो इसे आपका नाइट्रेट कहा जाता है। मानव शरीर की सबसे छोटी अस्थि कौन सी है? देखिए सबसे छोटी हड्डी की बात की जाए तो आपका स्टेपीज हड्डी है जो कि कानों में पाई जाती है।
इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि जवेदी पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? तो तमिलनाडु राज्य में स्थित है। सात पहाड़ियों का नगर कौन सा कहलाता है? तो सात पहाड़ियों का नगर आपका रोम को कहा जाता है। तो देखिए आज हमने आपके जीके जीएस के महत्वपूर्ण 104 ऐसे क्वेश्चन लगाए जो आपके एसएससी के एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं। तो सभी क्वेश्चन को आप अच्छे से रट लीजिएगा और पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप Telegram ग्रुप से ज्वाइन हो सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।